राजस्थान से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। और मैं आपको अपनी कुछ कविताएँ, कुछ रचनाएँ सुनाऊँगा और उम्मीद करूँगा कि आपको मेरा काव्य पाठ, मेरी कविताएँ, मेरी क्षणिकाएँ पसंद आएँ। तो मैं Jansarokarmanchtonk की अनुमति से, फेसबुक पेज की अनुमति से और आज का काव्य पाठ जा रहा हूँ। सबसे पहली क्षणिका सुनाता हूँ आपको कि कब्जेदार कुछ पत्थरों पर कब्जे के लिए, कि कब्जेदार कुछ पत्थरों पर कब्जे के लिए लड़ते ही रह गए आपस में, कि कब्जेदार कुछ पत्थरों पर कब्जे के लिए लड़ते ही रह गए आपस में, उसने अपने झोले से एक प्रार्थना निकाली। कब्जेदार कुछ के लिए लड़ते ही रह गए आपस में, उसने अपने झोले से एक प्रार्थना निकाली और सारा मंदिर उसका हो गया। उसने अपने झोले से एक प्रार्थना निकाली और सारा मंदिर उसका हो गया। अगली क्षणिका देखिए। कविता का शीर्षक है कविता क्यों। कि खुश हैं तो हंस लें, खुश हैं तो हंस लें, दुखी हैं तो रो लें, नाराज हैं तो लड़ लें। खुश हैं तो हंस लें, उदास हैं, दुखी हैं तो रो लें, नाराज हैं तो लड़ लें। हम कविता क्यों लिख रहे हैं, लाचार हैं क्या? हम कविता लाचार हैं क्या? एक ताजमहल सीरीज से एक आध कविताएँ आपको सुनाता हूँ। देखिए पहली क्षणिका। उत्साहवर्धन भी करते रहेंगे, मुझे बताते रहेंगे तो मुझे बड़ी खुशी होगी। मैं अपने पास घड़ी लेकर नहीं बैठा हूँ, इसलिए आप में से ही कोई मुझे बताएगा कि समय कितना हो चुका है। घंटे का समय मुझको मिला है। मैं सोच रहा हूँ कि 25 मिनट में अंत में जो 5 मिनट हैं उसमें अगर कोई ऐसे बिंदु उभर कर आते हैं जो आलोचना के समालोचना के होंगे तो मैं उनका भी उत्तर देने की कोशिश करूंगा। एक क्षणिका देखिए ताजमहल के नाम से कि शाहजहां के पास चिकना कागज़ था, शाहजहां के पास चिकना कागज़ था, सोने की कलम थी, लिखने के लिए वक्त भी खूब था। शाहजहां के पास चिकना कागज़ था, सोने की कलम थी, लिखने के लिए वक्त भी खूब था, लेकिन शाहजहां के पास एक भी कविता नहीं थी। लेकिन शाहजहां के पास एक भी कविता नहीं थी। इसी ताजमहल पे दूसरी कविता देखिए कि ये सफ़ेद इमारत समंदर की रेत पर लिखे तुम्हारे उस नाम से अधिक स्थायी साबित नहीं होगी। ये सफ़ेद इमारत समंदर की रेत पर लिखे तुम्हारे उस नाम से अधिक स्थायी साबित नहीं होगी, जिस नाम को आती जाती लहरें बरसों पहले मिटा, जिस नाम को आती जाती लहरें बरसों पहले मिटा चुकी हैं। एक और कविता देखिए कि जब तक एक्सपर्ट्स वहाँ पहुँचे, जब तक एक्सपर्ट्स वहाँ पहुँचे, सबूतों को मिटे सैकड़ों बरस गुजर चुके थे। जब तक एक्सपर्ट्स वहाँ पहुँचे, सबूतों को मिटे सैकड़ों बरस गुजर चुके थे। हालाँकि एक्सपर्ट्स चाहते तो खून की गंध और दूर दूर तक फैले मातम के सैंपल्स तब भी उठा सकते थे। जब तक एक्सपर्ट्स वहाँ पहुँचे, सबूत गुजर चुके थे। हालाँकि एक्सपर्ट्स चाहते तो खून की गंध और दूर दूर तक फैले मातम के सैंपल्स तब भी उठा सकते थे, लेकिन वो लेकिन वो एक्सपर्ट्स थे मेरे भाई, लेकिन वो, वो भाई। अब कुछ कविताएँ आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जो मेरी आई हैं उनसे सुनाता हूँ। एक कविता देखिए कि मैं जाति नहीं हूँ, मैं जाति नहीं हूँ, धर्म नहीं हूँ, नागरिकता नहीं हूँ, राष्ट्रीयता नहीं हूँ, महाद्वीप नहीं हूँ और ये विश्व भी नहीं हूँ। मैं जाति नहीं हूँ, धर्म नहीं हूँ, नागरिकता नहीं हूँ, राष्ट्रीयता नहीं हूँ, महाद्वीप नहीं हूँ, यह विश्व भी नहीं हूँ, मैं आदमी हूँ। मैं मैं आदमी हूँ, सोलह आना चौबीस कैरेट खरा आदमी। मैं आदमी हूँ, सोलह आना चौबीस आदमी। एक चेहरा दो आँसू और कुछ फूल, एक चेहरा दो आँसू और कुछ फूल, बहुत हैं बहुत हैं मेरे जीने के लिए, तुम्हें इन्हीं में ढूँढने होंगे।
तुम्हें इन्हीं में ढूँढने होंगे मेरे होने के सुराग। एक कविता देखिए, जो सबसे पहली भाषा है हमारी सभ्यता की, वो भाषा हिंदी नहीं है, वो भाषा संस्कृत नहीं है, वो भाषा अपभ्रंश नहीं है, वो प्राकृत नहीं है, वो तत्सम नहीं है, वो तद्भव नहीं है। वो पहली भाषा जो हमारी है वो कोई कुछ और, उस पहली भाषा के बारे में जिक्र किया है। भाषा के दिन कैसे फिरेंगे आप ये देखें। कविता का शीर्षक है तुम देखना, कि देखते ही देखते लुप्त हो गई कितनी ही भाषाएँ। सतीश भाई, कि देख लुप्त हो गई कितनी ही भाषाएँ, जो बची हैं उनमें से भी कम हो रहे हैं शब्द। जो बची हैं उनमें से भी कम हो रहे हैं शब्द। तुम देखना कि एक दिन केवल एक ही भाषा बचेगी। तुम देखना कि एक दिन केवल एक ही भाषा बचेगी। तुम देखना एक दिन सबसे पहली भाषा दिन फिरेंगे। तुम देखना कि एक दिन सबसे पहली भाषा के दिन फिरेंगे। अभी कुछ दिनों पहले बॉलीवुड के एक लड़के ने, ऐसा कहा जाता है कि आत्महत्या कर ली। उस पर मैंने एक छोटी सी क्षणिका लिखी थी, दो पंक्तियों की, कि वो मर गया, वो मर गया सिर्फ इसीलिए कायर नहीं है। वो, वो मर गया सिर्फ इसीलिए कायर नहीं है। तुम बीच में कनेक्शन कट गया, यहाँ बाहर बारिश हो रही है, इस वजह से होगा। मैं फिर से आपकी सेवा में उपस्थित हूँ। क्या मेरी आवाज़ साफ सुनाई दे रही है?
स्थित हैं, ये बता सकते हैं क्या कि मेरी आवाज़ और मेरा चेहरा साफ दिखाई दे रहा है? कनेक्शन कट गया था, बाहर बारिश हो रही है यहाँ पे चूरू में बहुत ज़ोरदार, इस वजह आपके और मेरे बीच में इस नेटवर्क को बाधा नहीं बनने दूंगा। मैं फिर से आपकी सेवा में उपस्थित हूँ। कोई भी सज्जन जो यहाँ उपस्थित है वो एक बार मुझे ये बता दे कि मेरी आवाज़ और मेरा चेहरा साफ सुनाई। जी देवेंद्र जी, <clears throat> जी चेतन जी, चेतन सर, बहुत बहुत स्वागत आपका। देखिए एक कविता देखिए, छोटी सी क्षणिका है। अभी सुशांत सिंह राजपूत ने ऐसा कहा जाता है कि आत्महत्या कर ली, तो मैंने वहाँ से दो पंक्तियाँ निकाली कि वो मर गया सिर्फ इसीलिए कायर नहीं है, वो मर गया सिर्फ इसीलिए कायर नहीं है, तुम जिंदा हो सिर्फ इसीलिए बहादुर नहीं हो। कि वो मर गया सिर्फ इसीलिए कायर नहीं है, तुम जिंदा हो सिर्फ इसीलिए बहादुर नहीं हो। एक छोटी सी क्षणिका और देखिए, इसका शीर्षक है बेटियों के पर्स में, कि कितना बुरा होगा वो समय, कितना बुरा होगा वो समय जब बेटियों के पर्स में दर्पण, कंघी और लिपस्टिक की जगह, कितना बुरा होगा वो समय जब बेटियों के पर्स में दर्पण, कंघी और लिपस्टिक की जगह एक चाकू होगा और होगा एक जहर का पाउच। कितना बुरा होगा वो समय जब बेटियों के पर्स में दर्पण, कंघी और लिपस्टिक की जगह एक चाकू होगा और एक होगा जहर का पाउच। एक कविता सुनाता हूं आपको। इस कविता का शीर्षक है फुलका। मैं ये कविता चेतन जी को विशेष रूप से समर्पित करता हूं। भाई पवन जी का स्वागत। कविता का शीर्षक है फुलका। कि भाप से भरे, कि भाप से भरे जिस फुलके को मैंने हथेली में लेने से पहले चार बार उछाला। भाप से भरे जिस फुलके को मैंने हथेली में लेने से पहले चार बार उछाला, फूफा शूशा की आवाज़ें निकाली। उसी भाप से भरे फुलके को माँ रसोई से कमरे तक अपनी हथेली पर रखकर लाई। भाप से भरे जिस फुलके को मैंने हथेली में लेने से पहले चार बार उछाला, फूफा शूशा की आवाज़ें निकाली, उसी भाप से भरे फुलके को माँ अपनी हथेली में रख कर लाई और मुझे परोसते हुए उसके चेहरे पर अनंत संतोष था और मुझे परोसते हुए उसके चेहरे पर अनंत संतोष था। सच माँ किस कदर पानी है, सच माँ किस कदर पानी है हर तरह की आग के खिलाफ। सच माँ किस कदर पानी है तरह की आग के खिलाफ। एक छोटी सी कविता है, इस कविता का शीर्षक है प्रार्थना। कि एक बच्चा प्रार्थना कर रहा है, एक बच्चा प्रार्थना कर रहा है, इसका मतलब ईश्वर अपने भीतर के ईश्वर से कह रहा है। एक बच्चा प्रार्थना कर रहा है, इसका मतलब ईश्वर अपने भीतर के ईश्वर से कह रहा है, हमेशा बने रहना है ईश्वर। एक बच्चा प्रार्थना कर रहा है, इसका मतलब ईश्वर अपने भीतर के ईश्वर से कह रहा है, हमेशा बने रहना है ईश्वर। एक कविता मैंने राखी के अवसर पर लिखी और मैं समझता हूँ कि ये कविता हमारे आज के बदलते हुए मूल्यों पर एक बेबाक टिप्पणी है। इस तरह की कविता मैंने राखी के दिन ये फेसबुक पर लगाई थी एक कविता। कहा सभ्यता नहीं कि एक ऐसे उत्सव पर आप इस तरह की कविता पोस्ट कर, लेकिन चूंकि मैं लिखने वाला हूँ, मैं कवि हूँ या कविता जैसा कुछ काम करता हूँ, तो मेरा दायित्व है कि मैं सच्ची और खरी बात लिखूं। तो एक कविता आपको सुनाता हूँ, राखी नाम से कविता है। वो मूल्य कैसे बदल गए मेरी जनरेशन में, मेरी पीढ़ी में ही कैसे बदल गए कि बचपन में कुहनी तक बंधवाता था राखियां, बचपन में कुहनी तक राखियां, और शाम को साइकिल पर बैठकर और शाम को साइकिल पर बैठकर इन्हीं राखियों की चकमक दिखाने काट आता था सारे शहर का चक्कर। बचपन में कोहनी तक बंधवाता था राखियाँ और शाम को साइकिल पर बैठकर इन्हीं राखियों की चकमक दिखाने काट आता था सारे शहर का चक्कर। अब बस शगुन की दो चार राखियाँ हैं कलाई पर। अब बस शगुन की दो चार राखियाँ हैं कलाई पर। और मैं सोचता हूँ कि इनमें से भी एक आधी ज़बरदस्ती की है। अब बस शगुन की दो चार राखियाँ हैं कलाई पर। और मैं सोचता हूँ कि इनमें से आधी ज़बरदस्ती की है जो टाली जा सकती जो टाली जा सकती थी। आजकल इंटरनेट के माध्यम से राखी भेजने का एक प्रचलन चल पड़ा है। उस पर मैंने एक छोटी सी क्षणिका लिखी थी, वो क्षणिका भी सुना देता हूँ कि बहना ने तो बस एक क्लिक पर भेज दी है राखी। बहना ने तो बस एक क्लिक पर भेज दी है राखी। क्या मैं पहुँच पाऊँगा उसके पास ज़रूरत के वक्त बस एक क्लिक पर? बहना ने तो भेज दी है राखी बस एक क्लिक पर। क्या मैं पहुँच पाऊँगा उसके पास ज़रूरत के वक्त बस एक क्लिक पर? एक कविता और देखिए। ये आत्महत्याओं का दौर है और कभी-कभी मुझे लगता है कि जैसे कोई छोटा बच्चा जब पैदा होता है तो उसका वैक्सीनेशन किया जाता है, उसका टीकाकरण होता है साल छः महीने में। मुझे लगता है कि आने वाले कुछ बरसों बाद, कुछ दशकों में जब कोई बच्चा पैदा होगा तो हमें उसे एंटी डिप्रेसेंट के इंजेक्शन लगाने होंगे ताकि भविष्य में ये बच्चा अवसाद में न चला जाए, क्योंकि ये तो तय ही होगा कि उसके माँ-बाप अवसाद में हैं। एक ऐसा समाज हमने खड़ा कर दिया। तो उस समाज पर मेरी दो पंक्तियों की, चार पंक्तियों की एक क्षणिका आपको शायद आपको अच्छी लगे। कविता का शीर्षक है कि कितना भयानक है ये समय, कि कितना भयानक है ये समय, कितना भयानक है ये समय कि किसी के दरवाज़ा नहीं खोलने पर। कितना भयानक है ये समय कि किसी के दरवाज़ा न खोलने पर हम ये नहीं सोचते कि वो सो रहा होगा, कि हम ये नहीं सोचते कि वो सो रहा होगा, बल्कि ये सोचकर डर जाते हैं कि वो कहीं हमेशा के लिए तो नहीं सो गया। कितना भयानक है ये समय कि किसी के दरवाज़ा नहीं खोलने पर हम ये नहीं सोचते कि वो सो रहा होगा, बल्कि ये सोचकर डर जाते हैं कि कहीं वो हमेशा के लिए तो नहीं सो गया। शुक्रिया चेतन जी, बहुत बहुत आभार। एक कविता का शीर्षक है भूख, कि डेढ़ दो घंटे की मेहनत से बने खाने को हम चंद मिनटों में उंगलियाँ चाट चाट कर खा जाते हैं। कि डेढ़ दो घंटे की मेहनत से बने खाने को हम चंद मिनटों में उंगलियाँ चाट चाट कर खा जाते हैं। करोड़ों अरबों बरसों में बनी इस धरती को भी, करोड़ों अरबों बरसों में बनी इस धरती को भी हम चंद सदियों में खोद खोद कर खा जाएँगे। दोबारा सुनाता हूँ कि डेढ़ दो घंटे की मेहनत से बने खाने को हम चंद मिनटों में उंगलियाँ चाट चाट कर खा जाते हैं। करोड़ों अरबों बरसों में बनी इस धरती को भी हम चंद सदियों में खोद खोद कर खा जाएँगे। भूख बहुत अनुशासनहीन चीज है। भूख दरअसल बहुत अनुशासनहीन चीज है। एक कविता सुनाता हूँ। ये कविता कुछ पत्रिकाओं में प्रकाशित हुई। उसके बाद इस कविता के प्रत्युत्तर में मुझे बहुत सारे वरिष्ठों ने कुछ कहा भी कि आपको इस तरह की बात नहीं लिखनी चाहिए, लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ कि खरा और खारा लिखना ही कवि का दायित्व है। इस कविता के माध्यम से मैंने की है।
वरिष्ठों के नाम कि वे उम्र में हमसे वरिष्ठ थे, उम्मीद थी कि वे तमीज में भी वरिष्ठ होंगे। वे उम्र में हमसे वरिष्ठ थे, उम्मीद थी कि वे तमीज में भी वरिष्ठ होंगे। एक वरिष्ठ कवि चला गया गुंडे के यहाँ पत्तल उठाने। कवि चला गया गुंडे के यहाँ पत्तल उठाने। एक वरिष्ठ कवि हो गया लफंडर व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का, और एक वरिष्ठ कवि तो चाहता है दिल्ली पर बंगाल का काला जादू करना। एक लफंडर व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का, और एक वरिष्ठ कवि तो चाहता है दिल्ली पर बंगाल का काला जादू करना। ये अजीब दौर है, ये अजीब दौर है कि मैं कविता को देखने के लिए कविता से कन्नी काटने पर मजबूर कर दिया गया हूँ। ये अजीब दौर है कि कविता को देखने के लिए मैं से कन्नी काटने पर मजबूर कर दिया गया हूँ। आया था मगर देख अब रहा हूँ, सुनता आया था मगर देख अब रहा हूँ कि कनिष्ठ हो जाती है वरिष्ठता सत्ता के दरबार में। सुनता आया था मगर देख अब रहा हूँ कि कनिष्ठ हो जाती है सत्ता के दरबार में। हे भद्रजनों वापस लो वे गालियां, हे भद्रजनों वापस लो वे गालियां जो दी है तुमने रखेलों, कायरों और गद्दारों को। हे वापस लो वे गालियां जो दी है तुमने रखेलों, कायरों और गद्दारों को। दो उन्हें वह उचित जिसके वे अधिकारी हैं। बरसों की साधना से कमाई है उन्होंने अपनी प्रतिष्ठा, बरसों की साधना से कमाई है उन्होंने अपनी प्रतिष्ठा जो तुम्हारी कथित वरिष्ठता से बहुत अच्छी है। हे अकादमियों, हे शाल दुशालो, हे स्मृति चिन्हों, हे अकादमियों, हे शाल दुशालों, हे स्मृति चिन्हों, बिछ जाओ तुम भी उन्हीं सत्ता के दरबारों में जहां खड़े हैं वरिष्ठ कवि, जहां खड़े हैं वरिष्ठ कवि पांवों में डाले जंजीरें गुलामी की। हे कुंठाओ, हे कृतघ्नताओ, हे जुगुप्साओ, गाओ मंगल गीत। हे कुंठाओ, हे कृतघ्नताओ, हे जुगुप्साओ, गाओ मंगल गीत कि एक बार फिर लौट आए हैं वरिष्ठ कवि अपने रंग में, कि एक बार फिर हैं वरिष्ठ कवि अपने रंग में, और और कविता तू तू मेरे पास आ। और कविता तू तू मेरे पास आ, मैं तुझे संवार तो नहीं सकूँगा, लेकिन बचा ज़रूर लूँगा। मैं तुझे संवार तो नहीं सकूँगा, लेकिन बचा ज़रूर लूँगा। सतीश शिम्पा जी आभार, <clears throat> विशंबर शर्मा जी बहुत बहुत आभार, दिनेश कर्नाटक जी का बहुत बहुत स्वागत, चेतन जी आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। एक छोटी सी <clears throat> शुक्रिया देवेंद्र जी। एक कविता देखिए क्षणिका, कविता शीर्ष, इसका शीर्ष बचा खुचा, बड़ी आसान सी क्षणिका है। इससे पहले कि बचा खुचा भी न बचे, इससे पहले कि बचा खुचा भी न बचे, बचे खुचे लोगों को बचे खुचे लोगों से मिलकर बचे खुचे को बचा लेना चाहिए। सिर्फ आग्रह है कि इससे पहले कि बचा खुचा भी न बचे, बचे खुचे लोगों को बचे खुचे लोगों से मिलकर बचे खुचे को बचा लेना चाहिए। मुझे देवेंद्र जी यहाँ पर हैं, मुझे आप एक बार बस ये बता दें कि मेरे पास कितना समय इस मंच पे शेष रहा है, तो मैं उस हिसाब से इसका कार्यक्रम का समापन कर दूंगा। पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट जितना भी रहे हैं उस हिसाब से मैं कविता पाठ करूं। आप में से कोई भी व्यक्ति मुझे बता सकता है कि मेरे पास कितना समय रहा है जो इस मंच से जुड़ा हुआ है। तब तक मैं एक क्षणिका और सुनाता हूँ। आशा शीर्षक से एक छोटी सी क्षणिका सुनाता हूँ। थोड़ी सी अजीब क्षणिका है, लेकिन यह भी एक खरा सच है, खारा सच है कि कल रात मेरी पाँच साल की बेटी कई बार सहम कर जागी। कल रात मेरी पाँच साल की बेटी कई जागी। मैंने बहुत डरते घबराते उसकी माँ से कहा, कल रात मेरी पाँच कई बार सहम कर जागी। मैंने बहुत डरते घबराते उसकी माँ से कहा, कल नहलाते वक्त इसे थोड़े गौर से देखना। बहुत डरते घबराते मैंने उसकी माँ से कहा, कल नहलाते वक्त इसे थोड़े गौर से देखना। एक कविता और सुनाता हूँ। ठीक है, पाँच पैंतालीस हुए हैं, मैं दस मिनट के अंदर अंदर ये अंतिम कविता पढ़ के मैं इसका समापन कर दूंगा। कविता का शीर्षक है तो क्यों ढूंढती है। हम सभी जानते हैं कि करवा चौथ हमारे यहाँ पे एक बड़ा उत्सव है और सुहागिनें इस उस इस उत्सव को मनाती हैं। तो ये जो कविता मैंने लिखी, ये कविता मैंने एक ऐसी महिला को देखकर लिखी जिनके पति इस दुनिया में नहीं रहे और बाकी सभी महिलाएं जब रात को चांद दिखने पर छत पे खड़ी होकर चांद को अर्घ्य दे रही थी, उसकी पूजा कर रही थी, तो उस वक्त वो महिला भी अपनी छत पे टहल रही थी जिसका पति इस दुनिया में नहीं रहे रहा। तो मैंने वहाँ से ये कविता ली है और वो कविता मैं आपको सुना रहा हूँ। इस कविता के बाद में भी अगर एक दो मिनट की संभावना रहेगी तो एक आध छोटी क्षणिकाएं और सुना दूंगा, लेकिन आप इस कविता को सुनिए, ये मेरी पसंदीदा कविता है, इसीलिए मैं आपको सुना रहा हूँ। कविता का शीर्षक है कि तो क्यों ढूंढती है। अकेली छत पर खड़ी वो ढूंढती है अपना चांद इस चांद के पीछे। शुक्रिया चेतन जी, बहुत बहुत धन्यवाद। सुनिए मेरी कि तो क्यों ढूंढती है कि अकेली छत पर खड़ी वो ढूंढती है अपना चांद इस चांद के पीछे, तो क्यों ढूंढती है। अंगुली के नाखून से खुरचती है अपनी सीली हथेली, उंगली के खुरचती है अपनी सीली हथेली, तो उभर आती है मेहंदी की सुर्ख परतें। अंगुली के नाखून से खुरचती है अपनी सीली हथेली, तो उभर आती है मेहंदी की कई सुर्ख परतें। ललाट पर फेरती है हाथ तो बहुत खलती है चमकती हुई बिंदिया की अनुपस्थिति, और उससे भी ज़्यादा खलता है गर्म सोते सा फूटते चुंबनों का सूख जाना।
कलाइयों में नहीं पाती रंगीन चूड़ियों की खनक। कलाइयों में नहीं पाती रंगीन चूड़ियों की खनक। पाती है तो बस कुछ नीली नीली सी नसें जैसे कि सांप हों रेंगते हुए। कलाइयों में नहीं पाती है रंगीन चूड़ियों की खनक, बस कुछ नीली नीली सी नसें जैसे कि सांप हो रेंगते हुए। देखती है अपने पाँवों को, देखती है अपने पाँवों को तो देखती है उतरी हुई पाजेबों के निशान। किसने चलाई ऐसी आरी कि कटे तो नहीं मगर छिल गए पाँव गहरे, कि कटे तो नहीं मगर छिल गए पाँव गहरे। अब कौन बदले, अब कौन बदले सदियों पुराने सुहाग कोश के अर्थ। अब कौन बदले सदियों पुराने सुहाग कोश के अर्थ। अब कौन कहे कि चूनर लाल नहीं सफ़ेद भी हो सकती है। अब कौन कहे कि चूनर लाल नहीं सफ़ेद भी हो सकती है। कि ललाट की चमक के आगे फीकी है बिंदिया की चमक। कि ललाट की चमक के आगे फीकी है बिंदिया की चमक। कि हथेली की रेखाओं से बढ़कर कौन सी मेहंदी होगी। कि हथेली की रेखाओं से बढ़कर कौन सी मेहंदी होगी। कि नीली नीली नसों के दमखम से ही चलती है ये दुनिया। कि नीली नीली नसों के दमखम से ही चलती है ये दुनिया। कि पाजेबें उतर जाए तो पाँव हो जाते हैं इस्पात से भी मजबूत। कि ये चाँद तो पत्थर का एक टुकड़ा है। कि ये चाँद ये चाँद तो पत्थर का एक टुकड़ा है बस। कि वो जो सूरज है तुम्हारी छाती में, रोशनी में बढ़ो। कि वो जो सूरज है तुम्हारी छाती में, तुम उसकी रोशनी में बढ़ो। अकेली छत पे खड़ी वो ढूंढती है अपना चाँद, इस चाँद के पीछे तो क्यों ढूंढती है। मुझे लगता है कि आज का ये कार्यक्रम अब समाप्त कर देना चाहिए। देवेंद्र जी की अनुमति हो तो एक कविता और पढ़ दूँ, और अगर तो फिर मैं ये कार्यक्रम यहीं समाप्त करूँ और अब आप सभी लोगों का आभार प्रकट करूँ।
एक कविता और पढ़ने का मेरा मन है, अगर समय है तो मैं पढ़ देता हूँ। जी, मैं एक कविता और पढ़ता हूँ। इस कविता ये कविता भी मेरी जो थोड़ी सी लोकप्रिय कविताएँ हैं उनमें से एक कविता रही है। इस कविता का मेरे दोस्त हैं संदीप निर्भय, उन्होंने राजस्थानी में अनुवाद किया था। तो मैं इस कविता को हिंदी में पढ़ रहा हूँ जो मूलतः लिखी गई है जिस भाषा में। कविता है कि वे और कहते रहें। ये एक जनरेशन गैप है मेरे और मेरे पिता के बीच में, मेरे पिता और उनके पिता के बीच में एक जनरेशन गैप हमेशा ही होता है और उस गैप की ये बात है। कविता उस गैप के बारे में है। कविता का शीर्षक है कि वे कहें और कहते रहें कि हमारा घर जो तकरीबन पचास बरस पुराना है, दादाजी ने शहर से कुछ दूर तब बनाया था जब ज़मीन सस्ती थी और जज्बात कीमती। हमारा घर जो तकरीबन पचास बरस पुराना है, दादाजी ने शहर से दूर तब ज़मीन सस्ती थी और जज्बात कीमती। मेरे पिताजी अक्सर कहते हैं, आज जहाँ तुम इमारतों का जंगल देखते हो, आज जहाँ तुम इमारतों का जंगल देखते हो, वहाँ कभी लहलहाते खेत हुआ करते थे। जहाँ मैं और तेरे दोनों चाचा भूख के एक इशारे पर दौड़ पड़ते थे गाजर मूली खोदने। जहाँ मैं और तेरे दोनों चाचा भूख के एक इशारे दौड़ गाजर मूली खोदने, मेरे बेटे उस दौर में जड़ें आज की तरह नहीं खोदी जाती थीं। मेरे बेटे जड़ें आज की तरह नहीं खोदी जाती थीं। मेरे पिताजी अक्सर कहते हैं कि आज जहाँ तुम इमारतों का जंगल देखते हो, वहाँ कभी रात में सन्नाटा पसरा रहता था। मेरे पिताजी अक्सर कहते हैं, आज जहाँ तुम इमारतों का जंगल देखते हो, वहाँ कभी रात में सन्नाटा पसरा रहता था, लेकिन सन्नाटे में और डर में कोई सीधा रिश्ता नहीं था। लेकिन सन्नाटे में और डर में कोई सीधा रिश्ता नहीं था। रामलीला के दिनों में दूर से गूंजता रावण का अट्टहास, रामलीला के दिनों में दूर से गूंजता रावण का अट्टहास इस बात की गारंटी था कि अगले दृश्य में और जोर से घूमेगा घोटा पवन पुत्र हनुमान का।
रामलीला के दिनों में दूर से गूंजता रावण का गारंटी था कि अगले दृश्य में और जोर से घूमेगा घोटा पवन पुत्र हनुमान का, तू क्या जाने क्या होती है रामलीला। पिता कह रहे हैं कि तू क्या जाने क्या होती है रामलीला, कैसे होते हैं स्वर अर्धरात्रि में आरती के। कैसे होते हैं स्वर अर्धरात्रि में आरती के, मेरे पिताजी अक्सर कहते हैं। आज जहाँ तुम इमारतों का जंगल देखते हो, वहाँ कभी बैलों की रुंझुन, गडरियों की सरगम और इक्का दुक्का गाड़ियों की खटपट ही सुनाई पड़ती थी। मेरे पिताजी अक्सर कहते हैं, आज जहाँ तुम इमारतों का जंगल देखते हो, वहाँ कभी बैलों की रुंझुन, गडरियों की सरगम और इक्का दुक्का गाड़ियों की खटपट ही सुनाई पड़ती थी। मेरे बेटे, पाँवों का जोर था मशीनों पर। पंक्ति देखिए कि मेरे बेटे, पाँवों का जोर था मशीनों पर, मशीनों ने नहीं जकड़ रखे थे पाँव। ऐसी बहुत सी बातें हैं जो पिताजी कहते ही नहीं, मुझको सुनाते भी रहते हैं। ऐसी बहुत सी बातें हैं जो पिताजी कहते ही नहीं, सुनाते भी रहते हैं, चूँकि वो सारी बातें मैंने किसी गैजेट में सेव नहीं की है। चूँकि वो सारी बातें मैंने किसी गैजेट में सेव नहीं की है, सो अधिकतर मैं भूल रहा हूँ। ऐसी बहुत सी बातें हैं जो मैं भी उन्हें कहना चाहता हूँ। ऐसी बहुत सी बातें हैं जो मैं भी उन्हें कहना चाहता हूँ, सुनाना चाहता हूँ। अनुभव तो अपने अपने समय के हम दोनों के ही पास हैं। अनुभव तो अपने अपने समय के हम दोनों ही के पास हैं, लेकिन इस स्वीकार के साथ कि स्मृतियाँ इतनी शीतल, इतनी स्वच्छ, इतनी मीठी, इतनी पवित्र केवल उन्हीं के पास है, रह जाना ही अच्छा है। इस स्वीकार के साथ कि स्मृतियाँ इतनी शीतल, इतनी मीठी, इतनी स्वच्छ, इतनी पवित्र केवल उन्हीं के पास है, मेरा चुप रह जाना ही अच्छा है। मैं Jansarokarmanchtonk के फेसबुक पेज का, श्री देवेंद्र जी जोशी का और आप सभी लोगों का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ, जिन्होंने मुझे इस मंच पर अपनी कुछ कविताएँ सुनाने के लिए आमंत्रित किया और आपने मुझे इतने प्यार से सुना। बीच में नेटवर्क की बाधा के कारण ये वीडियो, ये लाइव दो हिस्सों में हुआ है। इसके लिए अब नेटवर्क ज़िम्मेदार है, बाहर बहुत तेज़ बारिश हो रही है, इस वजह से ये बाधा आई। मैं पुनः आप सभी का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ और।
की इच्छा रही तो दोबारा इसी मंच पे हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।